नमस्कार मलीना और आप देख रहे हैं MNS News राइगर में कोकन कुरुशी विश्व विद्याले के लिए पिकनिक में जाने वाली बस पोलागपुर महाभरेश्वर मार्ग पर अम्बेनरी घाट में 600 फुर्द गहरी खाई में गिरी इस घटना में 32 कर्मचारियों की घटना स्थल परी मौथ हो गई इस बस में सफर कर रहे प्रकाश सावन्त देशाई ये इकलोते शक्स थे जो जिन्दा बच गए उन्होंने ही खाई से बाहर आकर इस पूरी घटना की जानकारी विश्व विद्याले को दी कुलहपूर के 10 चौक में हो रहे मराठा समाझ के अंदुरन में शरत पवार में अपनी हाजरिय लगई इससे पहले उन्होंने पत्रगार परिशद में कहा अगर घटना में बदलाव किया जाए तो मराठा समाझ को आरक्षन मिल सक्ता है इसलिए मराठा समाज आरक्षन देने के लिए घटना में बदलाव करना अनिवार यह है अगर केंद्र सरकार ने घटना में बदलाव का निर्णा लिया तो विरोधुयों को उसका महत्व में खुद समझाऊंगा यह शरत पवार ने अपने भाषन में पत्रकार परिशद में कहा है पंधरकूर में बीच वारी में साप छोड़ने का समाद किसी ने किया होगा इस पर मेरा भरोसा नहीं तो भी ऐसा कुछ घटित हुआ होगा तो दूद का दूद और पाणी का पाणी होना चाहिए ऐसा राश्ट्रवादी कौमियस के नेता अजित पवार ने कहा है ऐसा अगर किसी ने बोला होगा तो ये सवात समाच के सामने आना चाहिए मराठा समाच के आरक्षन को लेकर अजित पवार ने कहा कि 52 प्रतिशत आरक्षन को धक्का न लगाते हुए मराठाओं को आरक्षन मिलना चाहिए अब सरकार मराठा समाज का अंत ना देखी। ऐसा आजित पवार ने पूने में पत्रकार परिशद में कहा है। अब सरकार परिशद में पत्रकार परिशद में पत्रकार परिशद में कहा है।